ठीक है, अभी variation of pressure of a rotating cylinder, variation of pressure in in a rotating cylinder. अभी आप एक सिलेंड्रिकल कंटेनर ले लो, उसमें एक फ्लूइड डाल दो और उसे घुमाना स्टार्ट कर दो। तुमने ये ऑब्जर्व किया है बेसिकली एंड्स पे, एंड पॉइंट्स पे जो लिक्विड है वो ऊपर आ जाएगा और बॉटम में यहाँ पे एक कैविटी काइंड ऑफ बन जाएगा। ये तुम लोग ने ऑब्जर्व किया है? ओके, सो बेसिकली अभी मुझे ये बताओ, हम लोग ने ये चीज पढ़ी है कि हर एक लेवल पे बेसिकली एक, एक लिक्विड में सेम लेवल पे आपका जो pressure है वो सेम रहता है, लेकिन क्या यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि ये पॉइंट पे और ये पॉइंट पे pressure सेम रहेगा? क्या मैं ये बोल सकता हूँ? इवन दो अगर इसके लेंथ सेम भी हुई, but can I say this कि इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पे pressure सेम है? Can I say this in this case? सोच के बताओ जरा मुझे। आई मीन अगर एक स्टेडी स्टेट वाला लिक्विड है और अगर उस लिक्विड में अगर मैं सेम हाइट पे uh, के पॉइंट्स को कंपेयर करता हूँ pressure में, तो pressure इक्वल होता है। बट इस केस में कैन यू टेल मी कि ये पॉइंट पे ये पॉइंट pressure सेम रहेगा कि डिफरेंट रहेगा? जरा सोच के बताओ मुझे।
हम्म।
डिफरेंट रहेगा।
डिफरेंट रहेगा बिकॉज pressure यहाँ पे देखो, इसके ऊपर पानी आई मीन लिक्विड इतना है, इसके ऊपर लिक्विड ज्यादा है, सो या इस पॉइंट पे pressure ज्यादा रहेगा। सो हमारा काम क्या है यहाँ पे, हमें pressure को इवैल्यूएट करना है as a function of radius. Let's say ये रेडियस आर है, तो जैसे जैसे मैं इसका रेडियस बढ़ाऊंगा वैसे वैसे इसका pressure क्या रहेगा। लेट्स से मैं इसे आर बता रहा हूं, तो हमें basically pressure as a function of radius बताना है। समझ में आ रहा है हमारा मेन गोल क्या है?
हम्म।
ठीक है, अभी देखो कैसे करेंगे इसे। इसे ओरिजिन मान लो इस पॉइंट को, जो अपना लोअर मोस्ट पॉइंट है लिक्विड के सरफेस का, जो लोअर मोस्ट पॉइंट है उसे ओरिजिन मान लो। ठीक है, यहाँ पे लेट से मैं एक्स एक्सिस ले रहा हूं इसे और इसे मैं वाई एक्सिस ले रहा हूं। समझ में आ रहा है?
हम्म।
ठीक है, बेसिकली ये जो एक्स एक्सिस है is nothing but the radius, लेकिन फॉर नाउ मैं एक्स ले रहा हूं, बाद में उसे रेडियस बराबर डाल दूंगा। ठीक है, अच्छा मैं ये क्यों कर रहा हूं? बिकॉज मुझे ये हाइट की रिक्वायरमेंट है, मुझे ये हाइट की रिक्वायरमेंट है। जैसे जैसे मैं एक्सिस से दूर जाऊंगा वैसे वैसे मेरा uh, कितना ऊपर वाटर का कॉलम कितना ऊपर है, समझ में आ रहा है? सो या मुझे ये एक्चुअली हाइट का रिक्वायरमेंट है एंड दैट्स द रीजन मैं क्या करूंगा, मैं इस कर्व की इक्वेशन लिखूंगा, y as a function of x लिखूंगा मैं सबसे पहले। तो अगर मुझे एक कर्व की इक्वेशन मिल गई तो कैन आई से मैं ये हाइट भी इवैल्यूएट कर पाऊंगा।
हम्म।
तो या सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको ये जो कर्व बन रहा है ये कर्व की आपको इक्वेशन लिखनी है। इतना समझा? चलो अभी ध्यान दो इसे कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग। सपोज मैं यहाँ पे एक छोटा सा पार्टिकल ले रहा हूं, I am considering a small particle है, इसका मास स्मॉल एम मान लो। ठीक है, आ, चलो अभी देखो इस पे, इस पार्टिकल पे कौन से कौन से फोर्सेस लगेंगे। सबसे पहले तो अगर मेरा पूरा का पूरा फ्लूइड घूम रहा है तो ये पार्टिकल भी घूम रहा है, तो ये बेसिकली एक ऐसे रेडियस में घूमेगा ना ये पार्टिकल।
हाँ या ना?
हाँ।
तो इसका रेडियस कितना होगा? कहना है इसका radius is nothing but x coordinate of that particle. हाँ या ना? या फिर से रिपीट कर रहा हूं, जब मेरा पूरा का पूरा कंटेनर घूम रहा है उसके साथ मेरा फ्लूइड भी घूम रहा है, ठीक है, उसकी, उसी के साथ मेरा फ्लूइड भी घूम रहा है, तो अगर मैं यहाँ पे कोई भी एक पार्टिकल कंसिडर करूं तो वो पार्टिकल का घूमने का रेडियस क्या होगा? कहने से एक्स ही होगा, एक्स कोऑर्डिनेट ही होगा पार्टिकल का,
हाँ।
ठीक है। अच्छा, जब भी कोई भी पार्टिकल, अ, एक सर्कुलर मोशन परफॉर्म करता है, कहना है से उसके फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे उसको एक, अ, सूडो फोर्स आउटवर्ड लगता है। उस सूडो फोर्स को स्पेशल नाम है which is nothing but centrifugal force, हाँ या ना?
हम्म।
वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का डायरेक्शन क्या रहता है? रेडियली आउटवर्ड रहता है। उसका वैल्यू क्या होता है? एम ओमेगा स्क्वायर आर के बराबर। तो इस फोर्स का वैल्यू क्या होगा? कहना है एम ओमेगा स्क्वायर एक्स होगा, हाँ या ना? मैं फिर से बता रहा हूं, जब भी कोई भी पार्टिकल, जब भी कोई भी पार्टिकल सर्कुलर मोशन परफॉर्म करता है तो उस पे एक रेडियली आउटवर्ड फोर्स लगता है। वो रेडियली आउटवर्ड फोर्स का वैल्यू कितना होता है? एम ओमेगा स्क्वायर आर के बराबर, mass times omega square times radius. इतना क्लियर है? तो यहाँ पे जो हमने पार्टिकल लिया है जिसका मास ले लो स्मॉल एम, उस पे रेडियली आउटवर्ड एक फोर्स लगेगा जिसकी वैल्यू होगी एम ओमेगा स्क्वायर एक्स के बराबर। इतना क्लियर है?
हम्म।
अच्छा, और कौन सा कौन सा फोर्स लगेगा इस पे? कहना है एम जी डाउनवर्ड लगेगा,
हम्म।
एम जी डाउनवर्ड लगेगा। और कौन सा फोर्स लगेगा? एक, अ, वाटर खुद इस पे एक नॉर्मल फोर्स लगाएगा। सो या it will be some, I mean या इसके नीचे यहाँ पे जो भी पार्टिकल्स है वो उस पे एक नॉर्मल फोर्स लगाएँगे। सो वो नॉर्मल फोर्स वो सरफेस के परपेंडिकुलर होगा, तो समवॉट लाइक दिस। तो एफबीडी क्लियर है?
हाँ।
चलो अभी बेसिकली क्या करेंगे यहाँ पे हम लोग, अ, सबसे पहले तो प्रॉपर जो भी फोर्सेस है वो सारे के सारे फोर्सेस हमें प्रॉपरली रिजॉल्व करना है, ठीक है। अभी यहाँ पे एंगल क्या लूँ मैं, what should I take angle? तो देखो यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, थोड़ा सा टीडियस है, अ, यहाँ पे हम लोग एक टेंजेंट बनाएँगे, will construct a tangent here, ठीक है। दिख रहा है टेंजेंट? आई गेस मुझे कलर चेंज करना चाहिए टेंजेंट का। यहाँ, यहाँ पे मैं इस पॉइंट पे एक टेंजेंट बना रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, ये जो टेंजेंट है, अम, इसका इंक्लिनेशन थीटा है, मतलब ये एंगल थीटा है। And what, what will be tan theta? Can I से dy by dx? है ना? आई मीन ये जो y is a function of x होगा, अगर मैं इसे डिफरेंशिएट करूँ तो वो tan थीटा होगा। समझ में आ रहा है?
हाँ।
हाँ।
अच्छा, अगर ये थीटा है तो मतलब ये एंगल भी थीटा है, हाँ या ना?
हम्म,
अगर ये एंगल थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा, तो कहना है ये भी एंगल थीटा है।
सो या सो बेसिकली अभी हम लोग फोर्सेस को रिजॉल्व करेंगे। आपका एन साइन थीटा जो है वो एन साइन थीटा वो इसको कैंसिल आउट कर देगा। यहाँ पे दिख रहा है ना एन साइन थीटा का कंपोनेंट, इसको कैंसिल आउट कर देगा एम ओमेगा स्क्वायर एक्स को, और एन कॉस थीटा का जो कंपोनेंट है वो एम जी को कैंसिल आउट कर देगा। समझ में आ रहा है?
हम्म।
मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं मैंने क्या किया है यहाँ पे। सबसे पहले तो मैंने आ, ये रिजोल्व करना था मुझे फोर्सेस को, तो मैंने इस पॉइंट पे एक टेंजेंट ड्रॉ किया, वो टेंजेंट का इंक्लिनेशन थीटा ले लिया मैंने, and I know that tan theta जो है वो dy by dx के बराबर होना चाहिए, ठीक है। अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा, दैट मींस ये angle 90 minus theta, that means ये एंगल थीटा। तो नॉर्मल का with respect to this vertical axis angle है थीटा। समझ में आया? ओके। उसके बाद ये नॉर्मल का जो कॉस कंपोनेंट है वो mg को कैंसिल आउट कर देगा, और ये नॉर्मल फोर्स का जो साइन कंपोनेंट है वो m ओमेगा स्क्वायर r को कैंसिल आउट कर देगा। तो मैंने दोनों को इक्वेट कर दिया। समझ में आया ये?
हम्म।
इतना लिखो। सो ये अभी इसके आगे क्या करेंगे हम लोग, डिवाइड कर देंगे इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को। लेट्स से आपका इक्वेशन वन है, इक्वेशन टू है, तो वन डिवाइडेड बाय टू कर लेना, तो n sine theta पर n cos theta, n n cancel हो जाएगा, यहाँ पे tan थीटा आ जाएगा, हाँ या ना? ठीक है। यहाँ पे एम एम कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या आएगा, omega square by omega square x by g आ जाएगा। समझ में आया ये क्या लिख रहा हूं मैं? ठीक है। सो यहां से आपका d tan theta क्या है actually, it's nothing but your dy by dx. So your dy by dx is simply equal to omega square x by g, हाँ या ना? सो या यहाँ पे भी हमें एक डिफरेंशियल इक्वेशन मिल रहा है। अभी इस डिफरेंशियल इक्वेशन को हमें सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करते हैं? यहाँ पे भी वेरिएबल सेपरेबल मेथड, यहाँ पे वेरिएबल x है, ये dx है, और यह differential variable can never be in denominator. अगर तुम इंटीग्रेट करने जा रहे हो तो जब भी तुम इंटीग्रेट करोगे, जो डिफरेंशियल वेरिएबल जो d वाले टर्म्स है, dy dx d omega कुछ भी हो, वो कभी भी डिनोमिनेटर में नहीं हो सकते। सो या इसे मुझे यहाँ पे लेके जाना पड़ेगा। सो कैसे सॉल्व करूंगा मैं इसे? जो तुम्हारा dy है, simply it will get equal to omega square x by g times dx। ठीक है, अभी मैं इंटीग्रेट करूंगा इसे। अगर अभी कर्व को ध्यान से देखो, या y is nothing, zero से y वेरी कर रहा है। आई मीन ये पॉइंट पे अगर मैं कोऑर्डिनेट देखूं तो जीरो कॉमा जीरो है, और ये पॉइंट पे कोऑर्डिनेट x कॉमा y ले लो, ठीक है। सो या y is varying from zero to y and your x is also varying from zero to x. So या सिंपली ये मैंने ये लिमिट्स डाल दिए। समझ में आ रहा है? ठीक है। अभी बस यहाँ पे जो इंटीग्रेशन है, ये हमें यहाँ पे इंटीग्रेशन प्रॉपरली सॉल्व करना है। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे तो सिंपली y आ जाएगा, dy का इंटीग्रल y, तो y minus zero is nothing but y। यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर और g तो इंटीग्रेशन के बाहर आ जाएंगे, और integral of x dx क्या होगा, एक्स स्क्वायर बाय टू होगा, because x raise to one है। तो integral x dx is nothing but x square by two. ये कहां से कहां तक वेरी हो रहा है, जीरो से x वेरी हो रहा है।
ठीक है, तो इसमें भी same upper limit minus lower limit का फंडा अप्लाई करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, omega square g times x square by two. हाँ या ना, इतना समझ में आया? तो फाइनली हमें इक्वेशन क्या मिल रही है, y is given by omega square x square by two g. तो ये जो हमें मिला है it is the equation of this curve, ये हमें इक्वेशन ऑफ द कर्व मिला है। तो इतना समझ में आया, यहां तक कैसे आया, इतना लिखो।
हाँ।
अभी देख लो, एक बार हमें y as a function of x मिल गया तो अगेन जरा यहां पे ध्यान दो, लेट से इस पॉइंट पे pressure है आपका P, या फिर लेट से मैं PA बोल रहा हूं, P at axis, ठीक है, और इस पॉइंट पे pressure P है, ठीक है। सो इसमें कैसे वेरिएशन होगा, इनमें वेरिएशन कैसा होगा, कहना है से अगर मैं सेम हाइट को कंपेयर करूं तो यहाँ पे y height extra, y height का एक्स्ट्रा pressure आ जाता है। आई मीन अभी देखो, अगर मैं ये हाइट pressure, ये हाइट देखूं, लेट से यहाँ पे ये h हाइट नीचे है, तो ये कितना हाइट नीचे रहेगा, कहना से ये h प्लस y हाइट नीचे रहेगा, बिकॉज यहाँ पे ये ऑलरेडी y हाइट ऊपर है लिक्विड। समझ में आ रहा है, हाँ या ना? मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, बेसिकली अगर मैं सेम डेप्थ पे दो पॉइंट्स कंपेयर करूं, सेम डेप्थ पे अगर मैं दो पॉइंट्स कंपेयर करूं, ठीक है, तो ये जो है अगर ये h हाइट, इसका डेप्थ h है तो इसका डेप्थ कितना होगा, ये h तो आएगा ही उसमें, बट उसके साथ ये ऊपर एक y भी आ जाएगा, जो हमने y the function of x लिखा है वो भी आ जाएगा। इतना समझ में आया एकदम अच्छे से? सो आपका PA का वैल्यू क्या है, PA is nothing but P ATM plus rho g H, ठीक है, यहाँ पे P ATM plus rho g H, और आपका P क्या आ जाएगा, it will become P ATM plus rho g times H के बदले क्या आएगा, H के बदले लिखना पड़ेगा H प्लस Y, बिकॉज यहाँ पे नेट हाइट अगर मैं देखूं तो ये H तो है ही, लेकिन इसके साथ ये उतना एक्स्ट्रा Y वो भी है। समझ में आ रहा है?
हम्म।
ठीक है। अच्छा, यहाँ पे H क्या लिया है हम लोगों ने, H is nothing but ये सेंटर से, सेंटर के पॉइंट से नीचे कितना हाइट गया हूं मैं, ठीक है, और यहां से बेसिकली आर डिस्टेंस यहां पे आया हूं मैं, ठीक है, ये r is, r is nothing but x के बराबर है एक्चुअली, ठीक है। तो यहां पे सब्सटीट्यूट कर दूंगा मैं सब कुछ, आपका pressure क्या हो जाएगा, वो बन जाएगा P A T M plus rho g h plus rho g y. अभी यहाँ पे सिंपली मैं सब्सटीट्यूट करूँगा, y का वैल्यू क्या है, y is a function of x क्या मिला था हमें, हमें ये मिला था y is omega square x square by two g. तो y के बदले omega square x square by two g substitute करना है, तो rho g times omega square x square by two g, ये बन जाएगा P is equal to P A T M plus rho g H. ठीक है, सो ये एक्चुअली आपका pressure का फॉर्मूला है, बट यहाँ पे मुझे इन टर्म्स ऑफ आर लिखना है, रेडियस लिखना है कि जैसे जैसे मैं रेडियली आउटवर्ड जाऊँगा मेरा pressure कैसे इंक्रीज होगा, तो मैं बस एक्स के बदले रेडियस डाल दूँगा, तो ये बन जाएगा P A T M plus rho g H plus ये क्या बन जाएगा हाफ रो, अच्छा यहाँ पे जी जी कैंसिल आउट हो रहा है ना, g and g are getting cancel out, तो हाफ रो क्या आ जाएगा यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर आर स्क्वायर। ठीक है, अच्छा ये जो क्वांटिटी है P A T M plus rho g H, ये पी ए के बराबर है, pressure at the axis point, उस सेम लेवल का जो एक्सिस पॉइंट है, ठीक है, उसमें मुझे सिंपली ये half rho omega square R square वाला टर्म ऐड करना पड़ेगा, जिससे मुझे उस अपने पॉइंट पे, वो डिजायर्ड पॉइंट पे pressure मिल जाएगा। तो या ये भी एक फॉर्मूला बन रहा है, इसे अच्छे से नोट डाउन कर लेना।